मेरिन ड्राइब पे जाने के लिए आप अटल पत को पकर सकते हैं और यहां से सीधा अटल पत फेस्टू होते हुए आप सीधा मेरिन ड्राइब पे आजाएंगे अगर आप दिग्घा से आ रहे हैं तो दिग्घा साइड से सीधा आप मेरिन ड्राइब में एंटर करेंगे और यह रोड अभी आपको पी-म-सी-च तक लेकर जाती है जिसमें दो कट मिलेगा आपको एक गांधी मेदान निकलने के लिए रास्ता दिया गया है और दूसरा सीधा पी-म-सी-च जा सकते हैं अगर आपको दिग्घा से पी-म-सी-च जाना है तो अभी आप मात्र 10-15 मिनट के अंदर आराम से ट्रेवलिंग कर सकते हैं लेकिन यही अगर आप में रोड पर करते हैं तो उसमें आपको कम से कम 45 मिनट से एक घंटा का समय लग सकता है मेरिन ड्राइब पटना वासी के लिए एक बहुत ही बड़ा गिफ्ट है नितिस कुमार के दोबारा अगर आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट होगा नीचे दिये के लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को अभी दबा के जरूर सब्सक्राइब कर लें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक से और कॉमेंट करना ना भूले अटल पत के तरह मेरिन ड्राइब का भी दो फेज में काम होने वाला है पहला फेज दिग्घा से पहला फेज है वो दिग्घा से पी-म-सी-च तक स्टार्ट हो शुका है और दूसरा फेज पी-म-सी-च से यहांगे का काम भी कंटिन्यू है तो अभी पी-म-सी-च तक ही मेरिन ड्राइब को चालू किया गया है अभी पी-म-सी-च तक है